तो दोस्तों आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले ही कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के तरफ से AMCA aircraft को डेवलप करने को लेके क्लियरेंस दे दिया गया है और इसके बाद आशा किया जा रहा है कि साल दो हज़ार अट्ठाईस तक AMCA aircraft बनके तैयार हो जाएगा और अपना फर्स्ट फ्लाइट को भी अंजाम देगा। और दोस्तों ये जो AMCA aircraft का प्रोजेक्ट है इसे असल में भारत के तरफ से एस पी वी मोड मतलब स्पेशल पर्पज व्हीकल के मोड में आगे बढ़ाया जाना है, जिसमें कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का भी काफी अच्छा खासा भागीदारी होगा। इवन दोस्तों ये कहना भी गलत नहीं होगा कि AMCA एयरक्राफ्टों में एस पी वी मोड के कारण प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का जो भागीदारी है वो असल में गवर्नमेंट सेक्टर कंपनियों से अधिक होने वाला है। पर दोस्तों गवर्नमेंट के तरफ से डिफेंस सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को शामिल करने के लिए इतने सारे प्रयासों के बावजूद एक तरीके से प्राइवेट सेक्टर जो कंपनी है वो AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट को लेकर डर रहा है। बेसिकली एयरक्राफ्टों को लेकर कंपनियों के तरफ से जो इन्वेस्टमेंट किया जाना है इसके डेवलपमेंट रिस्क को लेकर ही कंपनियों का सबसे बड़ा परेशानी है। और दोस्तों ये रिस्क और प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के अंदर जो परेशानी है वही अब AMCA एयरक्राफ्टों के जो एस पी वी मोड है उसके लिए एक बहुत बड़ा हर्डल बना हुआ है। बेसिकली दोस्तों ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी अपने इन्वेस्टमेंटों को लेकर चिंता में है, क्योंकि कंपनियों को ये महसूस हो रहा है कि इसमें अगर रिस्क शेयरिंग करना पड़ता है और डेवलपमेंट में किसी भी तरीके का डिले या किसी भी तरीके का कोई हर्डल आता है तो कंपनियों के जो इन्वेस्टमेंट है वो एक तरीके से डूब जाएगा। अब दोस्तों ऐसा बात नहीं है कि प्राइवेट सेक्टर कंपनी किसी भी तरीके का रिस्क उठाने के लिए तैयार नहीं है, पर कंपनियों को ये लग रहा है कि AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर जो रिस्क फैक्टर है वो काफी अधिक है। बेसिकली ऐसे प्राइवेट सेक्टर कंपनी एयरक्राफ्टों के पोटेंशियल रिटर्न और एसोसिएटेड रिस्क के कारण ही AMCA एयरक्राफ्टों में अब तक जुड़ने को लेकर तैयार नहीं हुआ है और इन्हीं कारणों के वजह से डी आर डी ओ के तरफ से और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से एस पी वी को क्रिएट करने के लिए अभी भी कंपनियों का तलाश किया जा रहा है। ऐसे कंपनियों का मानना यह है कि क्वालिटेटिव रिस्क मेजरमेंट और क्लियर मिटिगेशन प्लान इसमें होना चाहिए और कुछ कुछ कंपनियों का तो ये भी मानना है कि इन एयरक्राफ्टों के जो डेवलपमेंट रिस्क है वो काफी अधिक है, जिससे कि इन कंपनियों के द्वारा अपने पैर को पीछे खींचा जा रहा है। हालांकि दोस्तों हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के तरफ से ये जो डेवलपमेंट रिस्क है इसे मिनिमम करने का प्रयास किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के समय में इन एयरक्राफ्टों के ऊपर एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ही काम करेगा, जिससे कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के ऊपर डेवलपमेंट रिस्क कम से कम हो, जिससे कि एक तरीके से जो रिस्क फैक्टर है इसे काफी कम किया जा सकेगा और ये प्राइवेट सेक्टर जो कंपनी है वो एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में ही जुड़ सकेगा। अब दोस्तों प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का जो तीन सबसे बड़ा कंसर्न है वो है एयरक्राफ्टों के टाइमलाइन, कॉस्ट और क्वालिटी। बेसिकली दोस्तों अगर देखा जाए तो कोई कंपनी अगर किसी एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहा है और वो प्रोजेक्ट दस साल में बनना है लेकिन वो बढ़ के पंद्रह या बीस साल हो जाता है तो एक तरीके से जो प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट है वो काफी समय तक प्रोजेक्ट में लगा हुआ रहता है, जिससे कि कंपनी को जो रिटर्न आना था और जितने टाइम में रिटर्न आना था वो नहीं आता है। और भारत में डिफेंस सेक्टर के प्रोजेक्टों में इस तरीके का जो डिले है वो एक तरीके से नॉर्मल ही है, जिन कारणों की वजह से कई सारे कंपनी डर रहा है। इवन दोस्तों कॉस्ट ओवररन भी एक बड़ा फैक्टर है, क्योंकि ऐसे डिफेंस प्रोजेक्टों को लेके समय समय पे रिक्वायरमेंट बदलता रहता है और डेवलपमेंट के दरमियान अगर रिक्वायरमेंट बढ़ा या रिक्वायरमेंट बदला तो इससे कॉस्ट ओवररन मतलब जितने पैसे में एयरक्राफ्टों को बनना था उससे कीमत बढ़ सकता है और ये भी कंपनियों का एक बड़ा चिंता का विषय बना हुआ है। और दोस्तों नो डाउट AMCA एक फिफ्थ जनरेशन के संपूर्ण नए टेक्नोलॉजी वाला एयरक्राफ्ट है, तो आने वाले समय में डेवलपमेंट के दरमियान रिक्वायरमेंट बदल भी सकता है और रिक्वायरमेंट बढ़ भी सकता है, जिससे कि जो एस्टिमेटेड कॉस्ट है वो भी बढ़ सकता है। और टेक्नोलॉजिकल शॉर्टकमिंग सबसे बड़ा चीज है, क्योंकि दोस्तों इस तरीके के जो फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट है ये अब तक भारत के द्वारा नहीं बनाया गया है और दुनिया में काफी कम ऐसे देश है जिनके पास ऐसे टेक्नोलॉजी है। और दोस्तों वो देश भी कभी भी भारत को इस तरीके के टेक्नोलॉजी शेयर नहीं करेगा, जिन कारणों के वजह से कुछ प्राइवेट सेक्टर कंपनी डरा हुआ है कि अगर प्रोजेक्ट आधे रास्ते में कोई टेक्नोलॉजिकल शॉर्टकम्स के वजह से रुक जाए तो इससे कंपनियों के जो इन्वेस्टमेंट है वो रुक जाएगा। और दोस्तों इन चीजों को देखते हुए ज्यादातर प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के तरफ से ये कहा जा रहा है कि कंपनी असल में AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में जुड़ना तो चाहता है, लेकिन एज ए सप्लाई चेन के रूप में, ना कि एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में। और कंपनी असल में एयरक्राफ्टों के मैन्युफैक्चरिंग के दरमियान अलग अलग कंपोनेंटों को निर्माण करके सप्लाई करेगा, जिससे कि AMCA एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन में प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का भूमिका है वो भी मजबूत रहे और एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को भी तेज रफ्तार किया जा सके। मतलब ज्यादातर कंपनी एयरक्राफ्टों में जुड़ना तो चाहता है, लेकिन डेवलपमेंट रिस्क के कारण डायरेक्टली एयरक्राफ्टों में जुड़ना नहीं चाहता है। हालांकि दोस्तों वहीं पे अगर देखा जाए तो डिफेंस मिनिस्ट्री ये जो AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम है इसे एस पी वी मोड में इसीलिए आगे बढ़ाना चाहता है क्योंकि इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर डिफेंस मिनिस्ट्री का एक लॉन्ग टर्म गोल है। वहीं पे डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से ये भी हिंट दिया गया है कि प्राइवेट सेक्टर कंपनियों का ये जो रिस्क फैक्टर को लेकर कंसर्न है इसे भी एड्रेस किया जाएगा। डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से फिलहाल रिस्क शेयरिंग मैकेनिज्म के अंतर्गत भी काम किया जा रहा है और एक ऐसे फ्रेमवर्क को तैयार किया जा रहा है जो कि डेवलपमेंट रिस्क को प्राइवेट सेक्टर एंटिटीज और पब्लिक सेक्टर एंटिटीज के अंदर प्रोपोर्शनली डिस्ट्रीब्यूट कर सके। वहीं पे इसके अलावा क्लियर डिफाइंड माइलस्टोन को भी डिफेंस मिनिस्ट्री के तरफ से सेट किया जा रहा है जिससे कि रिस्क फैक्टर ना के बराबर हो। वहीं पे ट्रांसपेरेंट कॉस्ट मैनेजमेंट को भी लेकर चर्चा किया जा रहा है जिससे कि कॉस्ट रिलेटेड किसी भी तरीके का रिस्क ना हो और प्राइवेट सेक्टर कंपनियों को फ्यूचर में किसी भी तरीके का लॉस ना हो। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे AMCA एयरक्राफ्टों में प्राइवेट सेक्टर कंपनी शामिल होगा या नहीं होगा इसमें ही मतभेद है और प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के मन में कई तरीके का आशंका है, तो वहीं पे दूसरी तरफ साउथ कोरिया अपने नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्टों को लेके एक एक करके स्टेप को क्लियर कर रहा है और धीरे धीरे करके आगे बढ़ चल रहा है। और साउथ कोरिया अगर इसी रफ्तार में आगे बढ़ता रहा तो भारत को काफी पीछे छोड़ के साउथ कोरिया फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के मामले में आगे चला जाएगा। अब दोस्तों कुछ दिन पहले ही मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं कि किस तरीके से साउथ कोरिया के डी ए पी ए मतलब डिफेंस एक्विजिशन प्रोग्राम एडमिनिस्ट्रेशन के तरफ से साउथ कोरिया के नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्ट मतलब K F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को लेकर अनुमति दिया गया है। और अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि साउथ कोरिया के द्वारा करीब करीब चालीस K F twenty one Boramae एयरक्राफ्टों को इनिशियली प्रोड्यूस करने को लेकर अनुमति दे दिया गया है। कुछ ही दिन पहले ही साउथ कोरिया के डिफेंस एक्विजिशन प्रोग्राम एडमिनिस्ट्रेशन के तरफ से जानकारी दिया गया है कि कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के तरफ से करीब करीब बानवे trillion Korean currency या फिर कहे तो five point eight five billion dollar खर्चा करके साउथ कोरियन एयरफोर्स के लिए करीब करीब चालीस बॉर्मेर एयरक्राफ्टों को तैयार किया जाएगा। और खाली एयरक्राफ्ट नहीं बल्कि इस अमाउंट में एयरक्राफ्टों के वेपन और एसोसिएटेड इक्विपमेंटों को भी तैयार किया जाएगा। इवन दोस्तों डी ए पी ए के एक स्पोक्स पर्सन के तरफ से मीडिया को ये भी जानकारी दिया गया है कि इस पैसे के सहारे कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के द्वारा इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन फैसिलिटीज को भी तैयार किया जाएगा और जो एसोसिएटेड इक्विपमेंट है उसमें इंटीग्रेटेड प्रोडक्शन सपोर्ट भी है। इवन इसके अलावा कुछ फैसिलिटीज और एयर लॉन्च म्यूनिशनों के ऊपर भी खर्चा किया जाएगा। और दोस्तों इन एयर लॉन्च म्यूनिशनों में बॉम्ब और मिसाइल शामिल है, जबकि इसके अलावा इसमें नॉन रेस्क्यूइंग कॉस्ट और अन्य कॉस्ट भी जुड़ा हुआ है। हालांकि दोस्तों ना ही डी ए पी ए के तरफ से और ना ही डी ए पी ए के स्पोक्स पर्सन के तरफ से ये डिस्क्लोज किया गया है कि इन एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन लाइन है उसके लिए कितना खर्चा किया जा रहा है। पर दोस्तों ये साफ हो गया है कि साल दो हज़ार अट्ठाईस तक साउथ कोरिया के तरफ से करीब करीब seven point nine two trillion South Korean currency केवल मात्र इन एयरक्राफ्टों के पीछे खर्चा किया जाएगा, जो कि काफी बड़ा अमाउंट है। और दोस्तों इसे अगर भारत के AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट के साथ कंपेयर किया जाए तो ये AMCA के मुकाबले में कई गुना अधिक है, जबकि अगर AMCA एयरक्राफ्टों के साथ बॉर्मेर एयरक्राफ्टों को कंपेयर किया जाए तो AMCA एक फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में जहां पे बन रहा है तो वहीं पे बॉर्मेर एयरक्राफ्टों को एक माइनस फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के रूप में बनाया जा रहा है, क्योंकि ना इसमें इंटरनल वेपन बे है और ना ही इसमें एक फिफ्थ जनरेशन का इंजन का उपयोग हो रहा है। हालांकि दोस्तों इससे पहले साल दो हज़ार तेईस में भी साउथ कोरिया की अथॉरिटी के तरफ से इन एयरक्राफ्टों के लिए करीब करीब दो सौ अड़तीस पॉइंट छह बिलियन साउथ कोरियन करेंसी या फिर कहे तो एक सौ छिहत्तर पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर अप्रूवल दिया जा चुका है, जो कि K F twenty one block one एयरक्राफ्टों के लिए था। हालांकि कितने संख्या में इसमें एयरक्राफ्ट बनेगा और कौन सा ये एयरक्राफ्ट था इसके बारे में डिटेल में कोई जानकारी नहीं है। और इससे पहले एजेंसी के तरफ से ये भी साफ किया गया था कि असल में पहले बैच में करीब करीब बीस ऐसे एयरक्राफ्टों को तैयार किया जाएगा और ये एयरक्राफ्टों को तैयार करने का गोल साल दो हज़ार चौबीस का है, जबकि बाकी के बीस एयरक्राफ्टों को साल दो हज़ार पच्चीस तक तैयार किया जाएगा और हाल ही में इसके लेके अप्रूवल दिया गया है। और दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि साल दो हज़ार पच्चीस तक साउथ कोरिया के तरफ से चालीस के चालीस एयरक्राफ्टों को निर्माण करना संभव हो पाएगा, क्योंकि साल दो हज़ार चौबीस के लगभग मध्य तक आ चुका है और अब तक साउथ कोरिया के इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन को नहीं शुरू किया गया है। और साउथ कोरिया के एरोस्पेस इंडस्ट्री इतना भी आगे नहीं है कि वो डेढ़ साल में चालीस एयरक्राफ्टों को और वो भी नए एयरक्राफ्टों को बना सके। पर दोस्तों एटलीस्ट ये बात सही है कि साउथ कोरिया के एजेंसी के तरफ से अपने नेक्स्ट जनरेशन के एयरक्राफ्टों को लेकर काफी तेज रफ्तार में काम किया जा रहा है, जबकि भारत अपने AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर काफी स्वस्थ गति से आगे बढ़ रहा है। और इसी तरीके से अगर भारत का ये गति इतना कम रहा तो साउथ कोरिया शायद आने वाले समय में सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट तक को बना ले और भारत अपने फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट को लेकर ही मुशक्कत करे। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या अब भारत की तरफ से AMCA एयरक्राफ्टों को लेकर तेज रफ्तारी लाया जाएगा या फिर इसी तरीके से स्वस्थ गति से ही AMCA के एयरक्राफ्टों का प्रोजेक्ट आगे बढ़ेगा? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।